नमस्कार, The News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। तो आखिरकार अब यह तय हो चुका है कि कल यानी कि 9 जून को शाम को 6 बजे के बाद Narendra Modi तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उभरी भारतीय जनता पार्टी। और इसी बीच अब फिर से PK यानी कि प्रशांत किशोर की प्रतिक्रिया सामने आई है। जी हां, India टुडे को दिए हुए इंटरव्यू में प्रशांत किशोर ने कई सारी अहम बातें कही हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए, प्रशांत किशोर ने कहा है कि ये कांग्रेस की तीसरी सबसे वर्स्ट परफॉर्मेंस है अब तक के इतिहास में, यानी कि अब तक का जब से कांग्रेस का इतिहास रहा है ये उनकी तीसरी वर्स्ट परफॉर्मेंस है। इससे पहले 2014-2019 में वर्स्ट परफॉर्मेंसेस देखने को मिली थी, लेकिन उसके बावजूद कांग्रेस बहुत ज्यादा खुश नजर आ रही है। आखिरकार क्यों वो खुश है ये समझ में नहीं आ रहा। इसके अलावा उन्होंने बात की BJP के साथ कंपैरिजन किया तो कहा कि ये BJP की थर्ड बेस्ट परफॉर्मेंस है। उसके बावजूद आप देख सकते हैं कि BJP के जितने भी नेता हैं या कार्यकर्ता हैं वो इतने खुश नहीं हैं क्योंकि उनको मेरिट यहां पर चाहिए था। उसके बावजूद देखिए पहले नंबर पर BJP रही 240 सीटें, दूसरे नंबर पर कांग्रेस 99 और वो उनसे ज्यादा खुश है कांग्रेस पार्टी, जबकि BJP उनसे डबल से भी जो है ज्यादा आंकड़े में है। उसके बावजूद जो है यहां पर आत्ममंथन कर रही है BJP. इसके बाद उन्होंने कहा कि यहां पर पीएम Modi के अगेंस्ट कोई भी ऐसा जो है एक तरफा जो ये कांग्रेस कह रही है कि उनके खिलाफ इमोशन था, उनके खिलाफ जनता भड़की हुई थी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। और उन्होंने कहा कि जो वोट शेयर है BJP का वो ज्यों का त्यों बना हुआ है। जी हाँ, उन्होंने कहा कि अगर आपका जो बेटा है वो हर बार अगर फेल होता है और वो 50-60% नंबर ले आए तो आप बहुत ज्यादा खुश होंगे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो आपका बेटा जो नॉर्मली 90% मार्क्स लेता है, अगर वो 75, 70, 75% मार्क्स ले तो आप यकीनन डिसअपॉइंटेड होंगे। तो ये वही इशारा किया उन्होंने जो बार बार पहले दिन से BJP के तमाम नेता बोल रहे हैं। बहरहाल इस बीच अगर बात की जाए तो कई सारी अहम बातें कही। इस दौरान राहुल कंवल के साथ ये इंटरव्यू हुआ था प्रशांत किशोर का, और उसमें उन्होंने कहा कि राजनीति में अगले 20 से 30 साल जो है वो BJP के होंगे। देखिए बड़ी अहम बात उन्होंने कही है। और ये भी कहा जो आंकड़े को लेकर के सवाल पूछा गया कि आपने तो कहा था 303 के पार रहेगी BJP, और उसको एक्सेप्ट किया उन्होंने। उन्होंने कहा हाँ हम गलत साबित हुए, कम से कम 20% से जो है हम गलत साबित हुए सीट्स के मामले में। हमने 300 सीट्स की बात की थी, BJP की भविष्यवाणी की थी और संख्या 240 रही, यानी कि 20% हमारा जो है यहां पर आंकलन सीट्स का जो है वो गलत साबित हुआ, ये अंतर 20% का था। लेकिन आगे उन्होंने कहा कि पीएम Modi के खिलाफ कोई व्यापक गुस्सा नहीं था और भाजपा के वोट शेयर पर कोई असर नहीं पड़ा है। वोट शेयर वैसे का वैसा ही है, हालांकि सीट्स में कमी इस बार देखने को मिली है। वो जिस हिसाब से गठबंधन कहा जाए या बाकी जगह पर कुछ फैक्टर नहीं चले, बीएसपी का वोट बैंक जो है वो BJP की तरफ शिफ्ट होने के बजाय या फिर बीएसपी में रहने के बजाय वो जो है विपक्षी गठबंधन को चला गया, वो भी एक जो है इसमें बड़ा फैक्टर था। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए, ये कहा है प्रशांत किशोर ने कि हर किसी को खुश होने के लिए कुछ ना कुछ है, और 2024 के नतीजों पर जो है ये बात की। राजदीप सरदेसाई से भी जो है PK ने बात की है और यही उन्होंने कहा कि चीज़ों को नंबर से आगे बढ़कर समझना ज़रूरी है। अगले 20 से 30 साल जो है वो BJP के हैं और उन्होंने कहा कि चाहे BJP उस समय अगर विपक्ष में भी रहे, बीच में कभी ऐसा भी हो सकता है कि सत्ता में ना आए, लेकिन उसके बावजूद जो राजनीति है वो BJP के ही इर्द गिर्द घूमती रहेगी। BJP ही प्रमुख जो है, अगर विपक्ष में भी मान लीजिए कभी आती है BJP तो भी प्रमुख रहेगी। ऐसा नहीं रहेगा जैसे कांग्रेस एक तरफा, कांग्रेस का ग्राफ गिर गया, 40-50 सीटों पर आ गई, अभी भी वो निन्यानवे सीटें आने के बावजूद इतनी ज्यादा खुश यहां पर नजर आ रही है। बहरहाल इस बीच प्रशांत किशोर ने यह भी कहा कि कुछ इलाकों में भाजपा के खिलाफ बहुत असंतोष था, संभवतः जो है थोड़ा गुस्सा भी था, लेकिन Modi के खिलाफ जो है कोई भी व्यापक गुस्सा नहीं था। उन्होंने कहा सीटों के बारे में उनकी भविष्यवाणी गलत निकली, लेकिन पार्टी का जो वोट शेयर है वो उतना बरकरार रखने में पार्टी कामयाब रही है। उन्होंने आगे कहा कि आप नंबरों से अगर आगे देखेंगे तो ये आंकलन उतना गलत नहीं है, क्योंकि आखिरकार भारतीय जनता पार्टी को जो है 36% वोट शेयर मिला है, जो कि यथास्थिति है, उसी स्थिति के अनुसार है। Modi वापस आ रहे हैं, एनडीए सरकार वापस आ रही है, अभी भी नंबर एक की पार्टी है BJP. कांग्रेस के लिए भी उन्होंने थोड़ी सी तारीफ की और कहा कि कांग्रेस ने अपना प्रदर्शन बेहतर किया, लेकिन बहुत ज्यादा खुश वो नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि पार्टी ने जो है 543 में से केवल निन्यानवे सीटें जीती हैं। वहीं प्रशांत किशोर के अनुसार इसे पार्टी के जो है बड़े पुनरुद्धार के रूप में नहीं देखा जा सकता, क्योंकि जिस हिसाब से कांग्रेस जश्न मना रही है, वो भी वीडियो सामने है। वो सुप्रिया श्रीनेत जो उनका IT cell के रूम में जब जाती हैं और ऐसे हल्ला करती हैं, वहां पर सभी खड़े होकर के तालियां बजाने लगते हैं, ऐसे खुश हो जाते हैं, ना जाने जो है कितनी बेहतरीन परफॉर्मेंस करके एक तरफा जो है इन्होंने चुनाव जीत लिया हो, लेकिन सच्चाई है पांच में से केवल निन्यानवे सीटें ही कांग्रेस पार्टी ने जीती है। थर्ड वर्स्ट उनका परफॉर्मेंस है, सौ का आंकड़ा भी नहीं टच कर पाया, लेकिन उसके बावजूद खुशी देखिए उनके चेहरे पर। और इसी को लेकर के यहां पर प्रशांत किशोर ने कहा है कि बड़े पुनरुद्धार के रूप में इसको नहीं देखा जा सकता। प्रशांत किशोर ने आगे कहा कि इसने कुछ हद तक उन लोगों में थोड़ा सा उत्साह जो है उसको पुनर्जीवित किया है, थोड़े से जो एक्साइटमेंट को पुनर्जीवित किया है। जो कांग्रेस समर्थक हैं उनमें ये विश्वास बढ़ा है कि Rahul Gandhi के प्रति उनका जो है विश्वास बढ़ा है, लेकिन ये कोई बहुत बड़ा पुनरुद्धार यहां पर नहीं है। वहीं उन्होंने गठबंधन सरकार की स्थिरता का सवाल भी जो है उसको गलत करार दिया। प्रशांत किशोर ने कहा कि मैं दोहराता हूं, ये कांग्रेस के इतिहास में तीसरा सबसे खराब प्रदर्शन है। इंदिरा गांधी के समय में भी जब कांग्रेस विफल रही थी तब भी उन्होंने एक सौ चौवन सीटें जीती थी, 154 सीटें जीती थी इंदिरा गांधी के समय में, जो उतार चढ़ाव हुआ था। वहीं आगे उन्होंने कहा कि निन्यानवे या 101 या 102 सीटें जीतना कांग्रेस के बड़े पुनरुत्थान का पुनरुत्थान का जो है संकेत नहीं है, ये सिर्फ दिखाता है कि उनके पास केवल एक मौका थोड़ा सा दिया गया, उनका थोड़ा सा पिछली बार से जो है उनको सीटों का आंकड़ा बढ़ा है। वहीं उन्होंने कहा कि गठबंधन सरकार की स्थिरता का सवाल ही जो है वो गलत है और Narendra Modi सरकार चलाने और यहां तक कि बड़े सुधारों को लागू करने का प्रबंधन करेंगे। वहीं उन्होंने पीवी नरसिम्हा राव का उदाहरण दिया, जिन्होंने नब्बे के दशक की शुरुआत में गठबंधन सरकार के तहत जो है बड़े सुधार किए थे। वहीं प्रशांत किशोर ने कहा कि गठबंधन की स्थिरता के बारे में बहुत चर्चाएं हो रही हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे की बात करते हैं तो पीवी नरसिम्हा राव के पास भी इतनी ही सीटें थी, वही रिपीट हुआ है, लेकिन सरकार ने सब कुछ हासिल किया। जो लोग पूछ रहे हैं कि क्या पीएम बड़े काम कर पाएंगे, निश्चित रूप से आगे PK ने कहा कि वह करेंगे, क्योंकि नरसिम्हा राव ने यह सब किया है, ये हमने इतिहास में देखा है। वहीं पीएम Modi ने जो भाषण दिया उसको लेकर भी PK ने कहा कि एनडीए गठबंधन में कुछ बदलाव आ रहे हैं, जहां उन्होंने भाजपा के बजाय NDA की जीत के बारे में बात की थी। उन्होंने चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार के एनडीए पर नियंत्रण के तर्क को भी खारिज कर दिया। PK ने कहा कि ऐसी कोई भी स्थिति नहीं है जहां वह भाजपा के नेतृत्व वाले गठबंधन को छोड़कर भी सरकार बना सके। बहरहाल इस बीच ये भी कहा कि विपक्ष जो है कई बड़े राज्यों जैसे महाराष्ट्र, हरियाणा में जो है यहाँ पर फायदे की स्थिति में जो है विपक्ष पहुंचा है, जहां पर इस साल के अंत में चुनाव होने हैं। उन्होंने कहा कि इन राज्यों में विपक्ष के लिए अच्छी बात है जहां पर BJP का जो है इस बार सीट शेयर कम हुआ है, जैसे महाराष्ट्र है। और आगे उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि भारतीय नेता इसे समझते हैं और इसलिए उन्होंने कहा कि हम इसे जो है विपक्ष को उन्होंने सलाह दी कि विपक्ष को मेरी सलाह है कि अपनी सारी ताकत लगाएं और उन राज्यों पर जो है फोकस करें। वहीं जो उन्होंने कहा कि BJP अगले 20-30 साल तक जो है पावर सेंटर बनी रहेगी, इसको लेकर उन्होंने कहा कि जो है ये BJP के लिए प्रभुत्व वाला युग रहने वाला है अगले 20 से 30 साल तक। इसका मतलब ये नहीं है कि BJP चुनाव नहीं हारेगी, वो अगर विपक्ष में भी जाते हैं लेकिन देश की राजनीति में जैसे 40 वर्षों तक कांग्रेस के साथ हुआ, हमारे जीवन का काल के अगले 20 से 30 वर्षों में जो है भाजपा का ही वह ध्रुव होगा जिसकी चारों ओर राजनीति घूमेगी, वो प्रमुख राजनीतिक शक्ति बने रहेंगे, यानी कि पॉलिटिकल सेंटर जो है वो BJP बनी रहेगी। बहरहाल अब क्या कहना है आपका इस पूरी खबर पर? प्रशांत किशोर ने जो अपनी तमाम बातें कही हैं विपक्ष को लेकर, गठबंधन सरकार को लेकर के, एनडीए सरकार को लेकर के, अब आपकी इस पर जो राय हो आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और बने रहें the news के साथ। धन्यवाद।